Hello students and welcome back. आज के क्लास में हम पढ़ेंगे कॉस्ट ऑफ कैपिटल के अंदर our cost of preference shares. पिछले वीडियोस में हम ऑलरेडी देख चुके थे डिबेंचर्स या बॉन्ड्स का कॉस्ट कैसे निकालते हैं। अब हम अपने सेकंड टॉपिक की तरफ चल रहे हैं। सेकंड टॉपिक है कॉस्ट ऑफ preference shares. जैसे कि तुमको पता होगा preference shares वो शेयर्स होते हैं जो कंपनी इशू करता है और एक फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड देना होता है। कंपनी में चाहे कितना भी प्रॉफिट क्यों ना हो, जो rate of dividend on preference shares होता है वो पहले से फिक्स होता है। लेकिन अगर लॉस होगा तो कंपनी जो है preference shares को भी डिविडेंड नहीं देता है। यही बेसिक डिफरेंस है debenture bonds and preference shares में। डिबेंचर्स के केसेस में इंटरेस्ट देना पड़ेगा, चाहे बिजनेस में प्रॉफिट हो या ना हो। लेकिन preference shares के केस में डिविडेंड देना तो है, फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड भी है, लेकिन उसी समय देना पड़ेगा जब बिजनेस में प्रॉफिट होगा। अगर प्रॉफिट नहीं हुआ तो फिर प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देने का जरूरत नहीं है। लेकिन डिबेंचर्स या बॉन्ड्स या बैंक लोन के केसेस में प्रॉफिट हो या ना हो, हमको एक fixed rate of interest pay करना ही पड़ता है। ठीक है, देखना तो कैसे निकालेंगे हम लोग प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का कॉस्ट, क्योंकि ये बहुत ही इजी टॉपिक है, क्योंकि सिर्फ प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को हम क्या देते हैं, वी पे देम डिविडेंड। ठीक है, देखना, the fixed rate of dividend is payable on preference shares. The cost of preference shares can be calculated as follows. तो दो टाइप के preference shares होते हैं, एक होता है परपेचुअल, मतलब आज कंपनी इशू किया है और कंपनी उस पैसे को वापस नहीं करेगा, जब कंपनी बंद होगा तब वापस होगा, during the life time of the company, company वो पैसा वापस नहीं करेगा, उसको बोलते हैं परपेचुअल। और दूसरा होता है रिडीमेबल, जिसका मतलब होता है एक फिक्स टाइम पीरियड के बाद कंपनी preference shares का पैसा रिटर्न कर देगा। ठीक है, अगर परपेचुअल preference shares है तो बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है, that is cost of preference share is equal to dividend, जो पर ईयर डिविडेंड दे रहे हैं, divided by net proceeds. Net proceeds का मतलब होता है preference shares इश्यू करके कितना पैसा मिला था, that is called as net proceeds. तो बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस का, that is dividend per year divided by the net proceeds. Net proceeds मतलब preference शेयर जब हम इशू किए थे कितना पैसा कंपनी में आया था। ठीक है, ये हो गया परपेचुअल preference shares का। लेकिन अगर रिडीमेबल preference shares है इसका मतलब है कि प्रेफरेंस शेयर्स कुछ समय के बाद, पाँच साल या दस साल के बाद रिडीम होने वाला है। तो हमको ये भी देखना पड़ेगा रिडेम्पशन के समय हम कितना पैसा वापस करेंगे। तो उसका फॉर्मूला है cost of preference is equal to dividend plus M V minus N P. M V होता है मार्केट वैल्यू। एम वी जनरली होता है कि आज जैसे हम प्रेफरेंस शेयर इशू किए, आज जितना पैसा मिला that is N P, net proceeds, आज कितना रुपया मिला। और एम वी होता है हम कितना पैसा वापस करेंगे जब हम प्रेफरेंस शेयर्स को रिडीम करेंगे, कितना पैसा वापस देना पड़ेगा, that is called as market value. और कितना दिन के बाद पैसा देंगे, सपोज दस साल बाद पैसा रिटर्न करेंगे तो एन होता है टेन। एन का मतलब होता है नंबर ऑफ ईयर्स, जितने साल के बाद हम पैसा वापस करते हैं। तो बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला ये भी, dividend plus M V market value minus net proceeds divided by N, ये हो गया उसका numerator, whole divided by market value और नेट प्रोसीड्स का average, that is market value plus net proceeds divided by two, ये हो गया डिनोमिनेटर। और न्यूमरेटर में क्या है, dividend plus market value minus net proceeds divided by N, where market value means कितना पैसा वापस देना पड़ेगा, एनपी मतलब प्रेफरेंस शेयर इशू करते समय कितना पैसा मिला है, और एन का मतलब होता है नंबर ऑफ ईयर्स, जितने साल बाद हम शेयर्स को रिडीम करेंगे। क्लियर है ये? तो कुछ क्वेश्चंस देखते हैं हम लोग। सबसे पहले क्वेश्चंस देखेंगे रिलेटेड टू परपेचुअल और फिर क्वेश्चन देखेंगे रिलेटेड टू रिडीमेबल। ठीक है, देखना सॉल्यूशन। तो तुम वीडियो को पॉज करके जो क्वेश्चन है उसको नोट डाउन जरूर से कर लेना, फॉर्मूला को नोट डाउन कर लेना। ठीक है, सॉल्यूशन। तो फॉर्मूला तो फिक्स है, फॉर्मूला है KP equals to D divided by NP, where D is the dividend per year और एनपी होता है नेट प्रोसीड्स। ठीक है, अब तीन सिचुएशन दिया है यहाँ पे, at par, at premium, at discount. पहला देखते हैं एट पार।
हम लोग दस हजार शेयर इशू किए और एक शेयर का वैल्यू है दस रुपए, तो दस हजार इंटू दस कितना रुपए का शेयर इशू किए हैं? टोटल टेन लैक्स का शेयर इशू किए हैं, ठीक है। फॉर्मूला के पी इक्वल्स टू, तो डिविडेंड कितना है? डिविडेंड हम देख सकते हैं टेन परसेंट है, तो दस हजार इंटू सौ, दस लाख का शेयर है और उसका दस परसेंट डिविडेंड कितना होगा? Dividend will be one lakh divided by कितना पैसा आया है, तो कितना पैसा है हम देख सकते हैं सौ रुपये आया है पर शेयर, और खर्चा कितना हुआ है बोला है cost of issue two rupees per share, तो कितना रुपये खर्चा हो गया? दस हजार इंटू टू, बीस हजार रुपये खर्चा हुआ है। तो टोटल कितना पैसा आया है नेट प्रोसीड्स? दस लाख रुपए आया है शेयर इशू करके और बीस हजार रुपये खर्चा हुआ, तो कितना रुपये आएगा? नाइन लाख एटी थाउजेंड, ठीक है। तो फॉर्मूला है one lakh divided by nine lakh eighty thousand. अब परसेंट को हम, मतलब पॉइंट को हम परसेंट में कन्वर्ट करेंगे तो इंटू हंड्रेड, तो one lakh divided by nine lakh eighty thousand into hundred, ये होगा cost of preference shares. Round up कर देना टेन पॉइंट टू परसेंट, तो एक लाख डिवाइडेड बाय नौ लाख अस्सी हजार इंटू सौ, सॉल्व कर सकते हो तुम, है ना। One lakh divided by nine lakh eighty thousand into hundred, ten point two percent. Clear है ये? सेकेंड आता है एट प्रीमियम, इधर सॉल्व कर देता हूं मैं, इधर लिख लेता हूं एट प्रीमियम। प्रीमियम मतलब दस परसेंट ज्यादा मैं शेयर इशू किए हैं, लेकिन डिविडेंड तो हमेशा फेस वैल्यू पे ही देते हैं, ठीक है। तो डिविडेंड उतना ही होगा वन लाख, ग्यारह लाख का दस परसेंट एक लाख दस हजार नहीं होगा डिविडेंड। डिविडेंड हमेशा होता है फेस वैल्यू पे, डेट इज हंड्रेड। तो, तो one lakh ten thousand into hundred, one lakh sorry ten thousand into hundred, ten lakhs उसका दस परसेंट। डिविडेंड उतना ही रहेगा, डिविडेंड चेंज नहीं होता, ठीक है। ग्यारह एक, एक लाख का डिविडेंड डिवाइडेड बाय ग्यारह लाख रुपए आया होगा इस बार और बीस हजार रुपये खर्चा हुआ इंटू हंड्रेड। तो फॉर्मूला होगा one lakh divided by ten lakh eighty thousand into hundred. Net proceeds का मतलब है कितना पैसा आया, एक लाख डिवाइडेड बाय दस लाख अस्सी हजार इंटू सौ, nine point two six percent.
ये हो गया एट प्रीमियम। थर्ड, शेयर्स को हम इश्यू किए हैं एट डिस्काउंट। डिस्काउंट कितना है? पाँच परसेंट। तो क्या डिविडेंड पे फर्क पड़ेगा? नौ लाख पचास हजार मिला होगा, लेकिन डिविडेंड पे फर्क नहीं पड़ता। डिविडेंड हमेशा होता है फेस वैल्यू पे, डेट इज हंड्रेड। तो डिविडेंड उतना ही होगा वन लाख। इस बार नेट प्रोसीड्स कितना है? नौ लाख पचास हजार माइनस बीस हजार इंटू सौ। इस बार नौ लाख पचास हजार आया होगा क्योंकि पर शेयर नाइन्टी फाइव रुपीज में इश्यू किए, डिस्काउंट है पाँच परसेंट का। तो one lakh divided by nine lakh thirty thousand into hundred, that is ten point seven five percent. Check कर लेना अपना कैलकुलेशंस, ten point seven five percent, एक लाख, ठीक है, क्लियर है इतना? तो ये हो गया कौन सा preference share? Perpetual preference share, जिसमें डिविडेंड तो फेस वैल्यू पे रहता है, तो डिविडेंड हमेशा एक लाख होगा और नेट प्रोसीड्स होता है कितना पैसा मिला। तीन सिचुएशन देखिए, पार, प्रीमियम एंड डिस्काउंट, ठीक है। नेक्स्ट सेकेंड एग्जाम्पल, ये सेकेंड एग्जाम्पल है हमारा रिडीमेबल शेयर्स का, ठीक है। क्या लिखा दिखता है? A company issue ten thousand ten percent preference shares of hundred each, redeemable after ten years, दस साल बाद रिडीम करेंगे, at a premium of five percent, ठीक है। आज इशू हुआ है सौ रुपए में, लेकिन रिडीम कितना में होगा? रिडीम होगा प्रीमियम में, पांच परसेंट ज्यादा देना पड़ेगा वापस करते समय। The cost of issue is two per share, calculate cost of preference share. तो ये रिडीमेबल है, पहले लिखेंगे formula KP equals to dividend plus MV minus NP by N divided by one by two MV plus NP. तो हम देख सकते हैं डिविडेंड सबसे पहला, मैं इधर कैलकुलेशन कर देता हूं वर्किंग नोट का। सबसे पहला डिविडेंड दस हजार शेयर और एक का सौ रुपए है, तो दस हजार इंटू सौ, दस लाख, दस लाख का दस परसेंट डिविडेंड होगा वन लाख रुपीस, ठीक है। नेक्स्ट हो गया नेट प्रोसीड्स। नेट प्रोसीड्स में लिखा है देखो सौ रुपए में इश्यू किया, दो रुपए का खर्चा हुआ है, तो नेट प्रोसीड्स कितना होगा? दस लाख माइनस बीस हजार, नेट प्रोसीड्स होगा नाइन लाख एटी थाउजेंड का, ठीक है। Next market value, shares redeem होगा पाँच परसेंट प्रीमियम में, तो दस लाख की जगह दस लाख पचास हजार वापस करना पड़ेगा। तो मार्केट वैल्यू जो है, रिडीमेबल वैल्यू, मार्केट वैल्यू मतलब कितना में रिडीम होगा, तो रिडीम हो रहा है दस लाख पचास हजार। क्लियर है ये? तो इसको पुट करते हैं फिगर्स को। Dividend one lakh plus market value है दस लाख पचास हजार minus nine lakh eighty thousand divided by N, N कितना है ten years, divided by one by two of ten lakh fifty thousand plus nine lakh eighty thousand, into hundred होगा, मैं जगह नहीं है तो नहीं लिखा हूँ, इंटू हंड्रेड लिख लेना, ठीक है, परसेंट में निकालेंगे ना। नेक्स्ट सॉल्व करेंगे उसको, तो न्यूमरेटर में होगा वन लाख प्लस सत्तर हजार by ten, seven thousand divided by दस लाख पचास प्लस नौ लाख अस्सी बाई टू कितना होगा, बीस लाख तीस हजार बाई टू, दस लाख पंद्रह हजार, इंटू हंड्रेड कर देना परसेंट में करने के लिए, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेते हैं। One lakh seven thousand divided by ten lakh fifteen thousand into hundred, ten point five four, तो कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस होगा टेन पॉइंट फाइव फोर। क्लियर है ये? मार्केट वैल्यू मतलब कितना में रिडीम होगा, एनपी मतलब कितना रुपए आया है शेयर इश्यू करके, एन का मतलब है नंबर ऑफ ईयर्स, ठीक है। नेक्स्ट एक और एग्जांपल देखते हैं, देखना। A company issue 1007% debentures preference shares of 100 each at a premium of 10%. Issue हुआ है प्रीमियम में, ठीक है, रिडीमेबल आफ्टर फाइव इयर्स एट पार, लेकिन रिडीम होगा पार में, ठीक है। Solution KP equals to dividend plus market value minus net proceeds by N.
ठीक है, तो एक हज़ार का डिवेंचर सौ रुपये, एक हज़ार इंटू सौ कितना, एक लाख का डिवेंचर इश्यू किए सेवन परसेंट में, तो एक लाख का डिवेंचर इश्यू किए सात परसेंट, तो ईयरली डिविडेंड होगा ओनली सेवन थाउजेंड। ठीक है, तो seven thousand plus market value, market value क्या देखो कितना में रिडीम होगा, रिडीम होगा पार में, इस बार रिडीम होगा पार में, तो मार्केट वैल्यू एक लाख है, लेकिन इशू हुआ था प्रीमियम में, तो कितना पैसा आया होगा, एक सौ दस रुपये आया होगा, मतलब एक सौ दस इंटू हजार, एक लाख दस हजार रुपये आया होगा, डिवाइडेड बाय एन, मतलब डिवाइडेड बाय फाइव, पाँच साल बाद रिडीम होगा, whole divide by one by two into market value plus net proceeds into hundred. तो ये आएगा सेवन थाउजेंड माइनस कितना, ऊपर माइनस आ रहा है देखो इस बार minus two thousand divided by दो लाख दस हज़ार बाय टू, एक लाख पाँच हज़ार into hundred, that is five thousand divided by one lakh five thousand into hundred. निकाल लेंगे कितना परसेंट, पाँच हज़ार बाय एक लाख पाँच हज़ार into hundred, four point seven six percent. ये हो गया हमारा cost of preference share capital. Clear है ये? तो इसी के साथ कंप्लीट होता है cost of preference share capital. मैं होप करता हूँ कि ये पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, सिर्फ ध्यान रखना है मार्केट वैल्यू किसको बोलते हैं और नेट प्रोसीड्स किसको बोलते हैं, बड़े आसानी से क्वेश्चन हो जाएगा। ठीक है, चलो तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अभी के लिए इतना, thank you and bye bye.